यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्कार। आज का जो अपना विषय है वो कुछ इस प्रकार का है कि कुरान जो अरब में लिखी गई, अरबिक भाषा में लिखी गई, और वो भारत में कितनी एप्लीकेबल है और उसका भारतीय संविधान के अनुसार क्या अनुरूप है। मैं केवल कुरान की बात नहीं करता, मैं बात करता हूँ जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं, और धार्मिक ग्रंथ भी कहना उचित नहीं होगा, जितने भी सांप्रदायिक ग्रंथ हैं जो पूजा पाठ की पद्धतियों की बात करते हैं, जो रिलीजन से जोड़ते हैं, जो व्यक्ति की आत्मा को परमात्मा से कनेक्ट करते हैं, इन ग्रंथों की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी क्या है? क्या भारत में कोई भी ग्रंथ जो किसी भी ऋषि मुनि के द्वारा बनाया गया हो, जो किसी भी पैगंबर के द्वारा बनाया गया हो, जो किसी भी तरह से भारत में अवतरित हुआ हो, क्या उस ग्रंथ की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी चेक होनी चाहिए? और क्या-क्या भारतीय संविधान में इस प्रकार की व्यवस्था है? आ, कुरान को मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बड़े दिनों से मैं ये देख रहा था कि बहुत सारे यूट्यूबर्स कुरान को लेकर बहुत सारे इंटरप्रिटेशंस कर रहे हैं। कल आ, कुछ दिन पहले मुझे राज शर्मा जी, जो अपने रेगुलर व्यूअर हैं, उन्होंने ये लिखा भी कि कुरान को लेकर उनकी कुछ आयतों को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में एक केस गया था और दिल्ली हाई कोर्ट में वो केस बाद में सुप्रीम कोर्ट चला गया और वो उसकी आज तक कुछ आ, कुछ पता नहीं लगा। मैंने उनसे कहा भी था कि उस जो जजमेंट आया हो या जो ऑर्डर आया हो, डिसमिसल ऑर्डर आया हो, जैसा भी वो ऑर्डर आया था, जो भी हुआ था, उसकी कॉपी अगर अपने को प्रोवाइड हो तो शायद मैं उसमें कुछ योगदान कर सकता हूँ उसके इंटरप्रिटेशंस को लेकर। ये बातों को सुनकर एक सज्जन जो पैदाइशी हिंदू थे, बाद में बौद्ध हुए, फिर वो मिशनरियों के साथ गए और आज से लगभग पंद्रह वर्ष पहले वो मुसलमान हो गए। मुसलमान होने के बाद उन्होंने अरबी सीखी। अरबी सीखने के बाद वो ग्रंथों में गए और ग्रंथों में जाने के बाद उन्होंने जो कुरान के, हदीस के और, और सुन्नत के जो इंटरप्रिटेशंस किए या जो वो इंटरप्रिटेशन करते हैं, जो उसमें लिखा हुआ है, उसको लेकर वो बड़े हैरान हुए और उन्होंने मुझे संपर्क करने की कोशिश की और उन्होंने बताया कि कुरान के ऐसे इंटरप्रिटेशन जो मानवता के ख़िलाफ़ हैं, जो संविधान के ख़िलाफ़ हैं, उन इंटरप्रिटेशंस को मैं आपको बताना चाहता हूं, आप हमारी आइडेंटिटी को डिस्क्लोज़ मत करिएगा। मैंने उनसे आग्रह किया है कि मुझे फुल साइटेशन के साथ चाहिए। मैंने उनसे आग्रह किया है या किसी से भी मैं आग्रह करता हूं कि आप केवल हमको उसका साइटेशन मत, वो मत भेजिए, हमको साइटेशन भेजिए, वो सूरा बकरा का कौन सा हिस्सा है, वो कौन सी आयत है, वो किस संदर्भ में लिखी गई है, और उस पर अगर आप कोई जजमेंट्स हैं तो वो जजमेंट्स भी हमें अरबी में भी चाहिए, इंग्लिश वर्जन उसका चाहिए और हिंदी वर्जन उसका चाहिए। ये तीनों को पढ़ने के बाद किसी कंक्लूजन पर निकाला जा सकता है। एक एक आयत को कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चेक किया जा सकता है और कॉन्स्टिट्यूशन से उसकी बाध्यता बताई जा सकती है कि वो कितना भारत में एप्लीकेबल है।
अब सवाल ये आता है कि कोई भी धर्म ग्रंथ है, मैं बार बार शब्द धर्म ग्रंथ बोल जाता हूँ कि वो चलन में है, कोई भी सांप्रदायिक ग्रंथ है, धर्म ग्रंथ मैं इसलिए नहीं कहता कि धर्म मम धर्म, वो न्याय मम धर्म, यानी कि मेरा धर्म न्याय ही मेरा धर्म है। तो न्याय व्यवस्था जो होती है, कोई भी सोशल व्यवस्था होती है, यूएसए में भी फॉक्स का एक जजमेंट आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि कोई भी कानून है उसकी सोशल वैलिडिटी कितनी है, समाज के ऊपर इम्पैक्ट कितना है, समाज को वो कितना सुधार पाता है, समाज को वो क्या दे सकता है, इसके आधार पर वो वो जो कानून है उसकी एप्लीकेबिलिटी जांच की जाती है। मैं यहाँ पर कहता हूँ कि कोई भी ग्रंथ जो भारत के ऋषि मुनियों ने भी लिखा, कोई भी संहिता, कोई भी स्मृति या कोई पुराण या वेद या जो भी लिखा गया, आज सवाल ये है कि भारत में कॉन्स्टिट्यूशन चलता है और कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी उसकी कितनी है। अगर किसी भी ग्रंथ में कुछ भी लिखा है और उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी नहीं है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के वो अगेंस्ट में जाता है, तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहलाता है और भारत में उसकी कोई एप्लीकेबिलिटी नहीं होती है। उसके बहुत सारे इलस्ट्रेशंस हो सकते हैं, जैसे सती प्रथा का इलस्ट्रेशन आया, बाल विवाह का इलस्ट्रेशन आया या बहु विवाह का इलस्ट्रेशन आया। ये सारी चीज़ें भारत में कभी न कभी लोगों के अनुसार, जो तथाकथित लोगों ने लिखा उनके अनुसार ये थीं और इनको हमने कानून बनाकर रोका। और आज कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी प्रैक्टिस हमारी थी वो प्रैक्टिस या जो भी हमारे ग्रंथ कह रहे हैं उनके बावजूद अगर कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी उसकी नहीं है तो भारत में वो एप्लीकेबल नहीं हो सकता। उसका बड़ा इलस्ट्रेशन ये है कि हिंदुओं के जो जो पर्सनल लॉज हैं वो पर्सनल लॉज भारत में एवं ही चलते रहे, लेकिन बाद में हमने पर उन पर्सनल लॉज पर हिंदू लॉ पास कर दिया, यानी कि उसका कोडिफिकेशन कर दिया। वो सारे ग्रंथ जो देश भर में चलते थे, वो सारे स्क्रिप्चर्स, वो सारी चीज़ें जो भारत में चलती थी जिसके आधार पर विभिन्न प्रकार के लोग विभिन्न प्रैक्टिसेस करते थे, वो तमाम तरह के समाज भारत में डेवलप हो गए। उन समाजों ने अपने यहाँ प्रैक्टिस करनी शुरू की और तमाम तरह के विवाह संस्कार, तमाम तरह का सक्सेशन, तमाम तरह के एडॉप्शन, मेंटेनेंस, माइनॉरिटी, गार्जियनशिप, ये चलता रहा कि हमारे यहाँ तो ऐसा चलता है, हमारे परिवार में वैसा चलता है, हमारे गांव में ऐसा चलता है, हमारे उसको ध्यान में रखते हुए हमने हिंदू लॉ पास कर दिया। हालांकि उसका बनाने वालों का इंटेंशन थोड़ा अच्छा नहीं रहा होगा, लेकिन हिंदू लॉ पास कर दिया और हिंदू लॉ पास करके उसका कोडिफिकेशन कर दिया। आज हम उन धर्म धर्म ग्रंथों पर नहीं जाते, उसमें जो भी लिखा हो वो केवल एक धार्मिक रूप से या एक सांस्कारिक रूप से लोग पढ़ते हैं और उसकी बाइंडिंग नेचर नहीं होता। उसका सबसे बड़ा इलस्ट्रेशन ये है कि जो पीनल लॉज हैं, भारत में पीनल लॉज को इंट्रोड्यूस करने वाला सबसे पहले मनु था, इसलिए मनु स्मृति में वो पीनल लॉज बताए गए हैं। और पीनल लॉज के मतलब एक दंडात्मक कार्रवाई, अगर आप कानूनों को नहीं मानते तो दंडात्मक कार्रवाई आपके खिलाफ होनी चाहिए। उसके बाद चाणक्य ने भी वैसा ही किया, कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में कि दंडात्मक विधियां आई। मॉडर्न टाइम पर ऑस्टिन, ऑस्टिन इंपरेटिव स्कूल का राइटर है, यानी कि दंडात्मक विधियों का राइटर है, और वो ये कहता है कि जो आ, कानून है, कानून का मतलब है राजा, कानून का मतलब है कमांड, कानून का मतलब है पनिशमेंट। इसलिए आज ऑस्टिन का सबसे ज़्यादा विरोध होता है। सभी जितने नेचुरलिस्ट फंडामेंटलिस्ट हैं वो अगर किसी के ऊपर प्रहार करते हैं तो वो ऑस्टिन के ऊपर प्रहार करते हैं। इसी प्रकार भारत में भी अगर किसी के ऊपर सबसे ज़्यादा प्रहार होता है तो वो मनु संहिता के ऊपर प्रहार होता है, क्योंकि वो दंडात्मक विधि बताती है कि अगर कोई कानून ना माने तो क्या क्या होना चाहिए। मैं ये कहता हूं कि बृहस्पति संहिता हमारे पास रही, नारद संहिता हमारे पास रही, पाराशर संहिता हमारे पास रही, आ, मतलब हम स्मृतियाँ इनको कह लेंगे, पाराशर की स्मृति है, याज्ञवल्क्य की स्मृति है, आ, मनु की स्मृति है, बृहस्पति की, ऐसी बहुत सारी स्मृतियाँ समय समय पर इन धर्म गुरुओं ने बनाकर दी ताकि इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो। लेकिन जैसे जैसे समय पास हुआ, एक गुरु के बाद दूसरा गुरु आया, दूसरा राजा आया, उसने अपना राजगुरु रखा, अपना ऋषि मुनि की एक संस्था रखी, उस संस्था ने अब नई संहिता बनाई, वो नई संहिता वहां एप्लीकेबल हो गई, पुरानी वाली को हमने हटा दिया। इस प्रकार नए नए कॉन्स्टिट्यूशन समय समय पर स्मृतियों के रूप में आते चले गए। आते आते हम यहाँ पर पहुंचे कि 1925 में भारत में आ, हमने marriage act, Indian marriage act pass किया, इंडियन सक्सेशन एक्ट पास किया। तो मैरिज एक्ट और सक्सेशन एक्ट का मतलब 1925 में ये होता था कि भारत में कोई भी व्यक्ति जो भारत में जिसने जन्म लिया है उसके ऊपर Indian marriage act, Indian succession act लागू होगा, उत्तराधिकार उसका उस विधि से होगा और उसका विवाह भी उसी विधि से माना जाएगा। सवाल ये आता है कि फिर हिंदुओं की जो प्रैक्टिस थी या मुसलमानों की जो प्रैक्टिस थी, उस प्रैक्टिस का क्या हुआ? हिंदू मैरिज एक्ट, वो इंडियन मैरिज एक्ट पास होने के बाद जो भी प्रैक्टिसेस थी हिंदुओं की, मुसलमानों की, किसी भी प्रकार की प्रैक्टिसेस थी, वो सारी प्रैक्टिस अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गई। वो अलग बात है कि 1937 में अंग्रेजों ने हिंदू और मुसलमानों को लड़ाने के लिए, मुसलमानों को अलग आइडेंटिटी, भारत से अलग आइडेंटिटी देने के लिए शरीयत एक्ट पास कर दिया और शरीयत एक्ट में पाँच छह धाराएं लिखी जिसमें यह कहा गया कि मुसलमानों के ऊपर शरीयत लागू होगी। अब शरीयत का बहुत बड़ा पिटारा खुल गया हमारे पास, अंग्रेजों ने उसको लागू कर दिया था, चलिए हम मान लेते हैं कि अंग्रेजों ने उसको लागू कर दिया था, लेकिन जब भारत का संविधान पास हुआ 26 जनवरी सन 1950 को, तो उस संविधान में हमने लिखा आर्टिकल 12 और आर्टिकल 13 में। आर्टिकल 12 ये कहता है कि राज्य कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकता है जो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में जाता हो। राज्य नहीं कर सकता मतलब राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बना सकता, ऐसी कोई विधि को अपने यहाँ एप्लीकेशन में नहीं ला सकता, ऐसी किसी विधि को वो अपने यहाँ रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता। मतलब अगर राज्य ये कहता है कि हम मनु संहिता से चलेंगे तो वो कर नहीं सकता, क्योंकि अगर वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट में जाती है मनु संहिता तो भारत में वो लागू नहीं हो सकती। इसी प्रकार अगर शरीयत वो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में जाती है किसी के भी, तो शरीयत भारत में लागू नहीं हो सकती। आर्टिकल 13(1, आर्टिकल 13(2 और आर्टिकल 13(3। आर्टिकल 13(1 ये कहता है कि इस संविधान के लागू होने से पहले जो भी विधि थी, मैं बात कर रहा हूं कि जो विधि थी शरीयत एक्ट 1937, जो भी विधि थी वो विधि अब भारत में अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगी, यानी कि इस कानून के, इस कॉन्स्टिट्यूशन के पास होने के बाद वो विधि अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएगी। दूसरी बात वो कहता है कि भारत अगर कोई विधि को लागू भी करवाता है, यानी कि सरकार किसी विधि को लागू भी करवाती है, तो वो विधि प्रारंभ से ही शून्य होगी। पहले अगर थी तो अब शून्य हो जाएगी जिस दिन से ये कानून लागू, जिस दिन से संविधान एग्जिस्टेंस में आया। और संविधान के एग्जिस्टेंस के बाद अगर उसको किसी ने बनाया, पार्लियामेंट ने बनाया, तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा, प्रारंभ से ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल, यानी कि वो ऐसा माना जाएगा कि वो विधि बनी ही नहीं थी। और जो पहले की विधि है वो उस दिन से शून्य हो जाएगी, यानी कि माना जाएगा ऐसी कोई विधि भारत में नहीं थी। और आर्टिकल 13(3 में उसने कहा कि इस प्रकार का कोई नोटिफिकेशन, कोई लॉ, कोई बायलॉज, कोई ऑर्डिनेंस, कुछ भी, और साथ में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है आर्टिकल 13(3 की, कि कोई कस्टम यानी कि कोई यूजेस या प्रैक्टिस, यूजेस प्रैक्टिस का मतलब है कोई रूढ़ी या फिर कोई चलन, अगर भारत में कस्टम और यूजेस हैं जिनके ऊपर आज तक कोई कोडिफिकेशन नहीं हुआ, कस्टम और यूजेस रहता है कि सारी चीजों पर कोडिफिकेशन नहीं किया जा सकता, मतलब सारी चीजों को संहिता में नहीं लिखा सकता, कानून में लिखा नहीं जा सकता। बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो हमारी प्रैक्टिस में हैं, लेकिन उस पर कानूनी पहलू कभी नहीं आया, उसको लिखा नहीं गया। वो अगर कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में नहीं है तो ऐसी प्रैक्टिस भी वैलिड होती है। जैसे मैं कहता हूं कि हिंदू मैरिज एक्ट में जब उसने सेक्शन सेवन एट, सिक्स सेवन एट लिखा और खासतौर से सेक्शन 8 लिखा, तो उसने ये कहा कि देखिए जो भी प्रैक्टिस भारत में है शादी की, दो परिवारों में किसी एक परिवार में जो प्रैक्टिस है उस प्रैक्टिस के अनुसार अगर उनका विवाह होता है तो वो विवाह वैध माना जाएगा, यानी कि उसका कोई कोडिफिकेशन नहीं है, लेकिन परिवार जमाने से प्रैक्टिस में है और वो प्रैक्टिस कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में नहीं है तो फिर वो प्रैक्टिस वैलिड मानी जाएगी, वो कस्टम भी लॉ माना जाएगा। लॉ के जो सोर्सेज होते हैं उन सोर्सेज में हम कहते हैं कि लेजिस्लेशन ने बनाया, यानी कि पार्लियामेंट ने बनाया, उनके सोर्सेज में हम कहते हैं कि वो कोर्ट ने डिक्लेयर किया, और एक सोर्स के रूप में हम कहते हैं कि वो कस्टम है, यानी कि वो प्रैक्टिस में है जमाने से, ना ही कोर्ट में कभी वो मैटर डिसाइड हुआ और ना ही लेजिस्लेशन का कभी उस पर ध्यान गया, वो प्रैक्टिस में है इसलिए वो वैलिड है। लेकिन उसकी प्रैक्टिस की खास बात ये होनी चाहिए कि वो कॉन्स्टिट्यूशन से इनवैलिड नहीं होना चाहिए। अब सवाल ये आता है कि हम जब इतने कानून, भारत का संविधान इतना ज्यादा मुखर है और वो कहता है कि इस प्रकार की प्रैक्टिसेस शून्य होंगी, इस प्रकार का कोई ऑर्डर, लॉज, प्रैक्टिस, किताब, वो कुछ भी शून्य होगा, तो सवाल ये आता है कि अगर मनु संहिता भारत में नहीं चल सकती, सवाल ये आता है कि अगर हम रामायण में दिए गए जो भगवान राम के प्रकरण है, जो प्रैक्टिस है, वो कॉन्स्टिट्यूशन से अगर वो वैलिड नहीं होता तो हम उसको नहीं मानते। महाभारत में अगर कुछ दिया है वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड नहीं है तो नहीं मानते हैं। वो आर्य समाज ने कुछ दिया है कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड नहीं है तो हम नहीं मानते हैं। वो बुद्ध समाज ने कुछ दिया है, भगवान बुद्ध ने दिया है, हम अगर उसको नहीं मानते, अगर कॉन्स्टिट्यूशन से वो से उसकी वैलिडिटी नहीं है तो उसको हम नहीं मानते। दूसरी बात, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एम नागराज के जजमेंट में एक बार जजमेंट दिया और उन्होंने कहा देखिए कोई भी फंडामेंटल राइट या कोई राइट लिखे दिए नहीं जा सकते, यानी कि पार्लियामेंट उनको देती नहीं है, केवल जो ह्यूमन होने के नाते, मानव होने के नाते जो राइट व्यक्ति के पास हैं उन राइटों को केवल वो लेखबद्ध कर सकते हैं, यानी कि वो लिख सकते हैं, लेकिन वो ये नहीं कह सकते कि हमने ये राइट दिया। अब सवाल ये आता है कि अगर हमारे ह्यूमन होने के नाते कुछ राइट्स हैं और उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में जाति व्यवस्था, कास्ट, जाति व्यवस्था, लिंग व्यवस्था, रीजनलिज्म या जन्म स्थान या फिर हमारी संप्रदाय, इनके आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता और कोई भेदभाव हो भी नहीं सकता। कॉन्स्टिट्यूशन भारत का सेकुलर है। सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि भारत में जिस प्रकार की भी कोई भी प्रकार की कोई प्रैक्टिस चल रही है और वो रिलीजियस आधार पर किसी की अपनी प्रैक्टिस किसी दूसरे समाज को अगर नुकसान देती हो तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि भारत का संविधान सेकुलर है। ये शब्द जो जोड़ा गया सेकुलर है, और सेकुलर का मतलब होता है कि भारत सरकार किसी भी पार्टिकुलर रिलीजन का कोई सपोर्ट नहीं करेगी और अगर उसकी कोई गलत चीजें हैं, कोई गलत गतिविधियां हैं, तो उन गतिविधियों को वो सपोर्ट नहीं कर सकते और कॉन्स्टिट्यूशनली उसको नहीं ला सकते। सवाल यह आता है कि शरीयत एक्ट 1937 जिस समय आया उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी कितनी है और उसका कोडिफिकेशन कहां है। शरीयत की एक खास बात यह है कि संसार में 900 प्रकार के मुसलमान पाए जाते हैं और अगर उन 900 में से किसी एक प्रकार के मुसलमान की आप बात करेंगे तो 899 मुसलमान उसमें फर्जी मानते हैं। यानी कि किसी एक को पूछेंगे तो वो 899 को गलत मानता है, क्योंकि उनकी सबकी प्रैक्टिसेस अलग अलग हैं, उनकी हदीतें अलग अलग हैं, उनकी सुन्नतें अलग अलग हैं। इन हदीतों और सुन्नतों के आधार पर इनके स्कूल्स बने। उन स्कूल्स में इतने झगड़े हैं कि एक दूसरे की शक्ल देखकर मारने का अधिकार तक कुरान में दिया, इन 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 विधियों में दिया गया है। जैसे भारत में एक ग्रुप है कदायनी, कादियानी उसको लोग कहते हैं। कादियानी से तात्पर्य है कि वो जो अहमदिया है, अहमदिया को मारना, मैं फिर से कहता हूं, अहमदिया को मारना शबाब है मुसलमान के लिए। शबाब से मतलब है अगर उसकी हत्या कर दी जाए तो उससे उसको अल्लाह पाक जो है वो वहां जन्नतें जन्नत बख्शेगा और हूरें देगा, और ये इस्लाम का शासन गलत तरीके से करना और ये सब दुनिया भर की बातें उसमें कही गई। इस विषय पर कादियानी मुसलमान हैं कि नहीं हैं, इस आधार पर मुनीश कयानी कमीशन, मुनीर कयानी कमीशन पाकिस्तान में बिठाया गया था। जब कादियानियों की बात आई कि भाई ये मुसलमान हैं कि नहीं हैं, इस बात की वैलिडिटी कैसे पता लगे, क्योंकि पाकिस्तान में केवल मुसलमान रह सकता है। मुनीर कयानी कमीशन ने 150 प्रकार के मुसलमानों से चर्चा की और उसने अपनी जो रिपोर्ट लगाई उस रिपोर्ट में कहा कि अगर मैं एक उलेमा की बात मानता हूं तो बाकी के एक जो जो उलेमा हैं या जो आलिम हैं वो झूठे हैं। मैं इनमें से किसी एक को उठाकर देखता हूं तो उसकी कॉम्पिटेबिलिटी एक सौ उनचास से नहीं बनती। ऐसी शरीयत जिसमें 150 प्रकार की प्रैक्टिसेस हों और सैकड़ों हजारों प्रकार के इंटरप्रिटेशन हों, उसको क्या कोडिफिकेशन की जरूरत नहीं पड़ती? क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है? अगर वो ये कहता है कि कादियानियों को मारना शबाब है, और कुरान में ये बात लिखी हुई है, लोग कहते हैं कि मोमिन्स को मारना, इनको मारना, उनको मारना, पनिश करना, ये सब जायज बताते हैं। भारतवर्ष में संविधान पास होने के बाद इस प्रकार की सभी दांडिक विधियां शून्य हो गईं। जैसे मैंने कहा कि मनु संहिता में या मनुस्मृति में इस प्रकार की व्यवस्था, दांडिक व्यवस्था थी, लेकिन वो तब से शून्य हो गई जिस दिन ये कॉन्स्टिट्यूशन पास हुआ। तो क्या कुरान या हदीस या सुन्नत, इसमें जिस प्रकार के भी इंटरप्रिटेशन, जिस प्रकार की भी भाषा दी है, उस भाषा से अगर किसी की हत्या की बू आती है, यदि वो मानवता को कहीं शर्मसार करती हो, वो मानवों को मारने की बात करती हो, वो किसी की भी हत्या करने की बात करती हो, किसी को पनिश करने की बात करती हो, तो संविधान के रहते हुए ऐसी कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसा कोई भी सांप्रदायिक विधि, ऐसी कोई भी धार्मिक विधि वो शून्य हो जाती है, क्योंकि आज का जो धर्म है वो केवल संविधान है। और संविधान कहता है कि हम जेंडर इक्वलिटी पर काम करेंगे, हम कास्टिज्म के अगेंस्ट काम करेंगे, कास्टिज्म हम नहीं मानते, हम रिलीजन नहीं मानते, हम रिलीजन्स नहीं मानते, हम एरिया वाइज नहीं मानते, हम पैदाइश के आधार पर नहीं मानते, हम केवल भारत के नागरिक के नाते हम उसको अधिकार देते हैं और भारत के नागरिक को इस प्रकार के अधिकार हैं। सवाल यह आता है कि अब पूरी कुरान का क्या हो, और ये एक पुराना सब्जेक्ट है, इसमें अगर कुछ कृत्य, कुछ पचास आयतें अगर ऐसी हैं, लोगों ने कहा कि लगभग पचास आयतें ऐसी हैं जो लोगों की हत्याओं की बातें करती हैं। मैं नहीं जानता कि उसमें कितनी सत्यता है क्योंकि मुझे अरबी नहीं आती, और मैंने जो हिंदी और इंग्लिश वर्जन पढ़े हैं उन वर्जन्स में तो ऐसा ही लगता है कि भाई वो कुछ आयतें ऐसी हैं जो वायलेटिव हैं, लेकिन अरबी मुझे नहीं आती, इसलिए मैं सही से इंटरप्रिटेशन करने में सक्षम नहीं हूं उसका कि वाकई में क्या है। उन सज्जन ने जिन्होंने मुझे संपर्क किया है उन्होंने कहा है कि मैं आपको अरबी भी सिखाऊंगा और अरबी भी दूंगा और उसके इंटरप्रिटेशन आपको करना सिखाऊंगा कि वो अरबी में क्या कह रहा है, फिर आप उसको कानूनी इंटरप्रिटेशन कर लीजिएगा। अगर वो देते हैं तो मैं अरबी सीखने की कोशिश करूंगा, या कुछ लोग जो सीख चुके हैं उनकी एक पैनल बनाकर, उनकी काउंसिल बनाकर उसके इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश की जा सकती है। इसलिए मैं यहाँ पर ये जो कहना चाहता हूँ वो ये है कि अगर पचास आयतें ऐसी हैं जो मानवता को शर्मसार करती हों, वो उस समय की परिस्थितियों के अनुसार लिखी गई होंगी, लेकिन आज मानवता को शर्मसार करती हूं तो क्या वो पचास आयतें अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं? इसके लिए हमारे पास आर्टिकल थर्टीन में कुछ विधियां हैं जिसको हम कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी।
यानी कि पृथक्करण का सिद्धांत। कोई भी कानून, मैं अगर कुरान को कानून मान लूं, चूंकि वो कस्टम है, उसको मैं कानून मान लूं कि वो मुसलमानों के लिए कानून है, तो कोई भी कानून भारतवर्ष में जो यहां पर एप्लीकेबल है, अगर उस कानून का कोई एक हिस्सा या उसका कोई एक सेक्शन या उसका कोई एक पार्ट कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में जाता है तो और वो उस एक्ट को पूरा का पूरा इनवैलिड नहीं करता, यानी कि उससे वो डिटैच हो सकता है। डिटैच होने से मतलब ये है कि मैं ए के गोपालन का एक जजमेंट आपको याद दिलाता हूं और उसके बाद एफ एन बलसारा एक बड़ा इंपॉर्टेंट जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया था एफ एन बलसारा के केस में। तो जब मैं ए के गोपालन की बात करता हूं तो ए के गोपालन के जजमेंट में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी स्टैब्लिश की। सेवरेबिलिटी से मतलब उनका था कि जो उस समय कानून, जिस कानून के तहत ए के गोपालन की गिरफ्तारी हुई थी, उसका एक सेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन से अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन से कंपेटेबल नहीं था। उस एक सेक्शन को सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये वाला सेक्शन ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और ये आज से एप्लीकेबल नहीं है। इसी प्रकार का मिट्ठू का एक जजमेंट आया था जिसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन 303 ऑफ आईपीसी को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया था। यह कहा था इस सेक्शन के हटाने से पूरी आईपीसी पे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए इस सेक्शन को हम अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करते हैं। एक तो बात यह है कि अगर वो हिस्सा हटाया जा सकता है तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, उतना हिस्सा हटा दीजिए, बाकी का अप्लाई करवा दीजिए। दूसरी बात इसमें यह आती है कि अगर कुछ लोग ये कहें कि ये जो पूरी कुरान है ये इनसेपरेबल है, इनसेपरेबल का मतलब है कि इसमें से कोई हिस्सा नहीं हटाया जा सकता, ये पूरी की पूरी ही पढ़ी जानी चाहिए और इनकी एक दूसरे के साथ रेलिवेंसी है, इनकी एक दूसरे के साथ कनेक्टिविटी है। तो सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट्स हैं उसमें वो कहता है कि फिर ऐसा पूरा का पूरा कानून ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। तो दो बातें हैं कि अगर कुछ आयतें अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं और लोग कहते हैं कि इनको हटाया हटाकर बाकी को यहां लागू किया जा सकता है, तो उतने को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दीजिए, बाकी को कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड कर दीजिए। और अगर कुछ लोग ये कहते हैं कि कुरान में कुछ जो भी है वो इनसेपरेबल है, वो हटाया ही नहीं जा सकता, तो पूरी की पूरी कुरान को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जा सकता है। यानी कि अब हमें, जब हमने मनु संहिता को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, उसके कुछ हिस्सों को हमने बहुत सारे जो प्रैक्टिसेस थी उनको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, तो क्यों नहीं आज कुरान की प्रैक्टिसेस को जो गलत हैं, जैसे ट्रिपल तलाक की प्रैक्टिस आई, कुरान में भले ही ना लिखी हो लेकिन हदीसों और प्रैक्टिस के आधार पर कही गई। मैंने 2006 में उसका पहला लेक्चर डाला था और उस लेक्चर के आधार पर देश में कंसेंसस बनना शुरू हुआ और उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी जब सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुई तो वहां उसके एडवोकेट्स ने अपने को संपर्क किया, हमने उनको मैटर दिया मैटर देने के बाद उन्हीं ग्राउंड्स पर उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया और वो आर्टिकल 13 से कंपेटेबल नहीं है, यानी कि भारत के संविधान में जो महिलाओं के फंडामेंटल राइट हैं उन फंडामेंटल राइट्स के वो अगेंस्ट में जाता है, इसलिए ट्रिपल तलाक की जो कस्टमराइज प्रैक्टिस है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा। मैं ये कह रहा हूं कि हदीस की प्रैक्टिस भारत में अगर कुछ है, सुन्नत की प्रैक्टिस अगर भारत में कुछ है, कुरान की प्रैक्टिस अगर भारत में कुछ है और वो भारत के कॉन्स्टिट्यूशन से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो मैंडेट दिया गया है उसके अनुसार ठीक नहीं है, तो उसको चैलेंज किया जा सकता है, लेजिस्लेशन उस पर कोडिफिकेशन करवा सकता है। मुझे लगता है कि वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रियों ने अपने यहाँ इस्लामिक काउंसिल्स बिठाई और उस इस्लामिक काउंसिल्स ने क्या किया कि कुरान, हदीस और इनके आधार पर कुछ एक्सट्रैक्ट निकाले, उन एक्सट्रैक्ट के आधार पर कोडिफिकेशन कर दिया। अब कुरान जिसको पढ़ना है वो अपने घर में पढ़े, जिसको हदीस पढ़ना है वो अपने घर में पढ़े, जिसको सुन्नत पढ़नी है वो अपने घर में पढ़े, लेकिन जब हम कोर्ट में आएंगे, जब समाज के बीच में आएंगे, तो वो कोडिफिकेशन जैसे हिंदू लॉ का भारत में है, जबकि हमारे पास बहुत सारे ग्रंथ हैं, हिंदू लॉ का कोडिफिकेशन है, वैसा ही एक इस्लामिक कोडिफिकेशन भारत में किया जा सकता है। और नहीं तो उसका सीधा सिंपल फॉर्मूला है कि भारत में कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार किसकी क्या प्रैक्टिस हो वो प्रैक्टिस सीधी लागू की जा सकती है, उसके लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया जा सकता है और सबको, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी किसी भी किसी भी रिलीजन का हो, उसके ऊपर एक कानून लागू होगा और वो एक कानून ही सबके लिए पूरे देश में चलेगा। मैं अगर इस पर कुछ धार्मिक बातें आती हैं, लोग ये कहते हैं कि नहीं ये धार्मिक ग्रंथ है और ये ऊपर वाले ने हमको दिया है और ये आसमानी किताब है और आसमान से अल्लाह ने हमको भेजी है, ये परमेश्वर ने हमको भेजी है या भगवान ने हमको भेजी है, तो मैं उस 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 पर एक डिस्कशन अपने पास है जिसमें कि मोहम्मद ये कहते हैं या मुसलमान ये कहते हैं कि एक लाख चौबीस हजार पैगंबर अभी तक आए, जिसमें अंतिम पैगंबर के रूप में मोहम्मद थे। तो मैं कह रहा हूं कि एक लाख तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे पैगंबर और रहे हैं। इन पैगंबरों में ईसा मसीह भी थे और ईसा मसीह पैगंबर थे। जब आप सारे पैगंबरों को रिकॉग्नाइज करते हैं तो ईसा मसीह को भी रिकॉग्नाइज करेंगे, नो डाउट। और ईसा मसीह पैगंबर थे तो फिर ईसा मसीह की बाइबल थी, और जो ईसा मसीह की बाइबल थी उसको रूल रूल बाय चर्च कहा जाता था, रूल ऑफ चर्च, यानी कि चर्च उसका इंटरप्रिटेशन करेंगे। जैसे मुसलमानों को इंटरप्रिटेशन जो आलिम करते हैं या मुल्ला मौलवी जो भी करते हैं, वो इंटरप्रिटेशन फाइनल हो जाता है। इसी प्रकार हिंदुओं का या हिंदुस्तान में जो सनातन संस्कृति है उसका इंटरप्रिटेशन करने के लिए एक नया ग्रुप पंडितों का शुरू हो गया था, जो पुजारियों का ग्रुप था उसने इंटरप्रिटेशन करने शुरू कर दिए। हालांकि इंटरप्रिटेशन करने का काम ब्राह्मणों का था। ब्राह्मण से मतलब है कि जो उसकी शिक्षा लिए हो, धार्मिक शिक्षाएं जिसके पास हो, जिसको उसका पूरा सिस्टम मालूम हो, वो इंटरप्रिटेशन कर सकता है। कालांतर में पंडित, ऋषि, मुनि, ब्राह्मण, पुजारी, ये सब मिक्स हो गए और ये पता नहीं लगा कि इसमें ब्राह्मण कौन है, इसलिए ये इंटरप्रिटेशन करने के लिए कोई भी सामने आ गया और वो इंटरप्रिटेशन करने लगा। तब हमने कोडिफिकेशन करने की जरूरत पड़ी और कोडिफिकेशन करके इनका रोल बाहर कर दिया कि आप इंटरप्रिटेशन नहीं करेंगे, इसका कोडिफिकेशन है, इस कोडिफिकेशन के अनुसार कोर्ट इसका इंटरप्रिटेशन करेगा। बिल्कुल वैसे ही church, rule of church Europe में लागू हुआ। रूल ऑफ चर्च की लंबी समय तक शासन चला और वो उसको इंटरप्रेट करते थे। बाद में क्या हुआ, जब राजा बैठा तो उसने 1213 के लगभग की बात है, 1213 में मैग्ना कार्टा लेकर आया और उसने ये कहा कि देखिए चर्च का रूल अलग है, बाइबल को चेंज किया गया। अब वो किस समय किया गया या उससे पहले किया गया, तो अभी ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट की लड़ाई चलती है। यानी कि मुसलमान कहता है कि हम ईसा मसीह के फॉलोअर्स को, क्रिश्चियंस को इसलिए नहीं मानते क्योंकि वो ओल्ड टेस्टामेंट को भूल गए, वो नए टेस्टामेंट पर काम करते। नए टेस्टामेंट मतलब नई आ, उन्होंने बाइबल लिख लिख डाली और पुरानी बाइबल जो ईसा मसीह ने दी थी वो बाइबल वो नहीं मानते, इसलिए हम ऐसा उनका विरोध करते हैं और उनको परमेश्वर के खिलाफ मानते हैं। क्या है कि जब उसमें दोनों चीजें, प्रैक्टिस यानी कि सेल्फ सेल्वाइजेशन, हमारी आत्मशक्ति परमेश्वर से मिलने का मेरा तरीका, परमेश्वर की आराधना करने का मेरा तरीका, और रूल ऑफ लॉ और कानून, ये दोनों मिक्स थे पहली वाली बाइबल में। बाद में वहां के राजाओं को यह महसूस हुआ कि ये जब तक rule of law, rule of church चलेगा, इस देश में कभी भी शांति व्यवस्था नहीं आ सकती। और रूल ऑफ चर्च में हर प्रकार के इंटरप्रिटेशन अलग अलग हर चर्च करता है। चर्चों के भी कई एक प्रकार होते हैं, अगर भारत में भी देखेंगे तो सैकड़ों प्रकार के चर्च हैं, उन चर्च का अपना जुरिडिक्शन बनता है और उनकी अपनी प्रैक्टिस है। तो वैसे ही चर्चों की वहां प्रैक्टिस हुआ करती थी, इसलिए वो वेटिकन सिटी बनाकर रखा। वेटिकन सिटी जो आदेश देता वही फाइनल होता था। बाद में उन्होंने उसको अलग कर दिया और उसी टेस्टामेंट से, उसी बाइबल से जो चीजें लॉ एंड ऑर्डर की थी, जो चीजें राज्य को चाहिए थी, वो वहां से निकालकर जो बाकी अंतरात्मा को याद करने की, ईश्वर को, परमेश्वर को याद करने की जो विधियां बची, जो उसमें लिखी हुई थी, उनको कहा कि ये बाइबल पढ़ी जाए, बाकी को हटा दिया जाए। मैं कहता हूं कि कुरान शरीफ में भी अगर आज के कानूनों के विरुद्ध कुछ चीजें हैं तो मुझे लगता है कि क्या कुरान शरीफ को दोबारा रिव्यू करना चाहिए आज के राइटर्स को, और वो जो चीजें जो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में हैं उन चीजों को उससे निकालकर जो आत्मशक्ति अपने आप को परमेश्वर से जोड़ने का रास्ता है, जो अल्लाह से आपको मिलने का रास्ता है, उस रास्ते का जितना पार्ट बचा हो वो केवल मस्जिदों में प्रैक्टिस में होना चाहिए, बाकी को हटा देना चाहिए। मुझे लगता है कि मैं इस सीरीज़ पर काम करना चाहूँगा। अगर कुछ लोग हमको वो, जैसे राज शर्मा ने मेरे से कहा कि दिल्ली हाई कोर्ट पर इस प्रकार की एक पिटीशन गई थी, या इस प्रकार के कुछ इंटरप्रिटेशंस आपके पास हैं जिनमें फॉरेन कोर्ट्स ने, विश्व के किसी भी कोर्ट ने कुरान की किसी आयत का इंटरप्रिटेशन किया है, चाहे वो अरेबियन कंट्री में किया गया हो, चाहे वो अमेरिकन कंट्रीज में किया गया हो, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज में किया हो, एशियन कंट्रीज में किया हो, अगर उनका कोई इंटरप्रिटेशन, कोई जजमेंट अपने पास है, वो जजमेंट किसी आयत को एक्सप्लेन कर सकता है, तो वो मुझे आप उसका पूरा साइटेशन सहित भेजिए। हम उसमें कोशिश करेंगे कि जो हमारे बीच के मुसलमान वर्ग है वो मुसलमान वर्ग, जैसे शायरा बानो का जजमेंट आया, शायरा बानो के जजमेंट में पीड़ित भी मुसलमान था और पीड़ित करने वाला भी मुसलमान था। तो मुसलमानों को रिलीफ देने के लिए भी कुरान का न्यू इंटरप्रिटेशन करना जरूरी है, क्योंकि मुसलमानों में भी मुल्ला मौलवियों के जो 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 फॉलोवर्स हैं, एक ग्रुप है जो आतंक बहुत फैलाने की कोशिश देश में करते हैं, चाहे वो फॉरेन फंडिंग से करते हों, किसी मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से करते हों, उनसे एक बड़ा वर्ग मुसलमानों का है वो परेशान रहता है। और चूंकि हत्या करने का प्रावधान है कि अगर आप विरोध में जाएंगे तो आपकी हत्या कर दी जाएगी, तो वो बोलता नहीं है। मुझे लगता है कि ये इंटरप्रिटेशंस अपने को कर कर समाज में दे देना चाहिए। बाकी मुस्लिम समाज स्वयं डिसाइड करेगा, जब भी उसके पास समस्या आएगी तो शायरा बानो की तरह या शाह बानो की तरह, तो उन समस्याओं पर वो कोर्ट जाएगा और खुद में इंटरप्रिटेशन करना शुरू करेगा और आपस में बहस करना शुरू करेगा, अपने अपनी प्रॉब्लम को स्वयं क्योर कर लेगा। इसलिए मुझे लगता है कि अगर इस तरह का अपने को कुछ मैटर मिलता है तो बड़ा अच्छा होगा और देश को बताना भी चाहिए, मुसलमानों को भी बताना चाहिए, मुसलमानों को भी इंटरप्रिटेशन करना आना चाहिए। अरबी जानने वाले लोग अरबी में कुछ बोलते हैं, हिंदी में कुछ और इंटरप्रिटेशन करते हैं, तो ऐसे मुसलमानों को जिनको इसके सही इंटरप्रिटेशन करने हैं उनको अरेबिक भी जानना ज़रूरी है। वो अरेबिक जानेंगे तो वो कुछ कर पाएंगे। तो मुझे लगता है कि कुरान की जो कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी है उसको आज की तारीख में दोबारा रिव्यू करने की आवश्यकता है। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? क्योंकि अगर कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 29 और 30, आर्टिकल 25 से आर्टिकल 30 एग्जिस्टेंस में रहता है, या तो उनको हटा दीजिए और भारत में एक कानून लागू कर दीजिए, नहीं तो 25 टू 30 अगर रहता है तो उसके रहते हुए कॉन्स्टिट्यूशन से उसकी कंपेटेबिलिटी कितनी है, इतनी तो एटलीस्ट चेक हो ही जानी चाहिए। उसके बाद अगली स्टेप पर हमको आना चाहिए। मुझे लगता है कि मैं इसका इंटरप्रिटेशन कर पाया या मैं बोल पाया, और आप लोग मेरी मदद ज़रूर करेंगे इसके आगे के इंटरप्रिटेशंस के लिए। नमस्कार।
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।